ताइपस ऑफ प्लानिंग स्टैंडिंग अब जैसे कि हम ने यहां पड़ देखार आधा कई सारे प्लानिंग के अंदर पुलस इन माइनस इस रहे हैं वो आपकी situation के हिसाब से होता है यानि कि for example अचानक से कुछ एक problem आजाए तो आप जब instantly कोई चीज प्लान करते हो तो उस स्टानिंग प्लान कहा जाता है इसमें कई सारे policies का ध्यान रखा जाता है और कई सारे methods भी use किये जाते हैं जैसे कि कुछ चीज़े ऐसी भी होती है for example एक procedure है जिसके अंदर delivery करनी है order के हिसाब से customer को लेकिन अगर उसके अंदर credit policy ना हो तो आपको उसको in hand पैसा भी देना लेना परता है और या पिर कई बार आपको उन लोगों को time भी देना परता है ताकि वो आपका पैसा बाद में लोटा सके इस तरह से standing plan कहा जाता है यानि कि convenience के हिसाब से जरूरत के हिसाब से अपने motive को थोड़ा बदला जाए strategic plan business का जो unit होता है यानि कोई भी business होता है वो हमेशा philosophical होता है यानि कि सोच पर आधारित है अगर उसके अंदर हम सही दरहा से काम को अपने देखें और उनका function सही टाइप से use करें तो ही हम लोग उसमें मतलब अपना benefit ला सकते हैं उसी की हिसाब से अगर हम देखें इससे business का objective भी माना जाता है यानि कि जो है वो main है आपका idea आपकी सोच वो clear होने चाहिए कई बार लंबे समय तक का चलने वाला strategy होता है तो कुछ strategy जो होती है वो कम समय तक की होती है तो दो दरह की strategies होती है एक होती है long term और एक होती है short term इन strategies में क्या होता है कभी positivity मिलती है हमें एक दूर की सोच रखके काम करना होता है ताकि हमारी strategy लंबे समय तक चले tactical plan tactical plan किसे कहा जाता है यानि कि एक ऐसा plan जो आपके थोड़े समय के लिए काम में है ताकि आपको जब manage नहीं हो रहा हो कोई सामान या चीज जो आपका actual manager है अगर वो आपको न मिले तो बीच में कोई और आपका उस सहायक जो हो वो आपकी help कर दे short time के लिए वो एक छोटा plan बनाए और जिस पर से आपका business run out हो सके उसे tactical plan कहा जाता है जैसे कि कोई भी special knowledge वाला इनसान हो वो उस plan को काम में ला सके operational plan किसे कहा जाता है यानि business start करने से पहले जो आपने groups में divide करके हर किसी को उनका target दे दिया था उन लोगों को जैसे one year, two years का उसे operational plan कहा जाता है यानि आप वो अपने अभी के seasonal value के लिए इस समाल में ले रहे हो और ये plan जो होता है वो easy होता है ताकि आपका जादा discussions वगेरा जो हो आपके direct आपके employees से हो सके इस तरह के plans के अंदर routine work के बारे में बात की जाती है जैसे आज क्या काम होगा, कल क्या काम होगा इस तरह के plans को आप operational plan कहते हो single use plan single use plan जो होता है वो temporary plan होता है जो एक ही time पर आपको use आएगा for example किसी packaging के अंदर या printing machine के अंदर अगर कोई गरबर आ जाए तो उसके अंदर temporary solution जो निकले वो आपका temporary single use plan माना जाएगा या फिर contingency plan contingency plan किसे कहा जाता है ये वो business है जो आपकी बदलती हुए situation के अंदर और आसपास के वातावरन political, economical, social और natural किसी भी चीज़ की वज़े से अगर कोई problem आती है तो उसकी reasons के मद्दे नज़र रखते हुए आपको नए plan की शुड़वात करने पड़े उसे contingency plan कहा जाता है for example आजकल Corona चल रहा है जिसकी वज़े से सब businesses ठप पड़ गए है तो ऐसे time पर हर businessmen ने अपने plannings को बदला है ताकि short period के लिए वो अपना profit भी कर सके और अपना business भी चला सके